मेरी perfume shopping is done and ये सात Perfumes मैंने ऑर्डर करे हैं, तो मैंने सोचा तुम लोगों को भी दिखाया जाए, क्योंकि ये ऐसे Perfumes है जो डिजाइनर Perfumes, जो कि प्रॉपर फ्रेंच Perfumes है, उनको भी इजीली बीट कर सकते हैं, वो भी in a budget. So let's unbox some good perfumes now. सबसे पहले जो मुझे पसंद आया था वो था अरमाफ का ब्लू ओम, जो कि कुछ इस तरीके का दिखता है। ये परफ्यूम ना अरमाफ का एक एंट्री फ्रेग्रेंस परफ्यूम है। अब देखो कुछ कुछ ऐसे लोग होते हैं जिनका बजट बहुत ज्यादा हाई नहीं होता, चार सौ पांच सौ रुपए के Perfumes उनको खरीदने होते हैं, वो दो तीन हजार के परफ्यूम नहीं खरीद सकते। तो अरमाफ ने ना यहाँ पर एक स्पेशल चीज करी है। इस परफ्यूम का एमआरपी पांच सौ रुपए का, तो तुम सोच लो डिस्काउंट्स में तुम्हें जो सेल लगने वाले है, जिसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है, तो वहां पे तुम्हें कितना सस्ता देखने को मिलेगा। I think मैंने ये तीन सौ साढ़े तीन सौ की मंगवाई थी बॉटल। सच बताऊं तो मुझे plastic bottles in my perfumes पसंद नहीं आती है, but this is made in UAE, तो UAE से जो फ्रेग्रेंसेज होती है ना वो बहुत ज्यादा प्योर और थोड़ी सी लॉन्ग लास्टिंग होती है as compare to Indian fragrances. और वैसे ही भाई हमारा ट्रॉपिकल सा एटमॉस्फेयर है, तो यहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल होता है सेम लॉन्जेविटी पाना। सेम गोज विद UAE, वहां पे भी सेम होता है। बाय the way अगर तुमने दुबई की रील देखी और Perfumes नहीं देखे, ये वाली वीडियो जरूर देख लेना, तो याद हो जाएगा पूरा कि कहाँ पे क्या क्या चीजें होती है वहां पे। इस परफ्यूम की अगर बात करूं तो सिट्रसी फ्रेश स्पाइसी फ्रेग्रेंस इसमें तुम्हें सूंघने को मिलने वाली है। My god, I really love blue perfumes and तुम्हें ये बजट में देखने को मिलती है। तो मेरा मानना ये है तुम्हारा चार सौ पाँच सौ का बजट है और तुम्हें भाई एक अच्छी फ्रेग्रेंस चाहिए, you should invest in this one rather than going for fragrances which are chemically based. इसके अगर टॉप नोट्स की मैं बात करूं तो grapefruit, bergamot, neroli, lemon and lime देखने को मिलेगा, जो कि इसको एक फ्रेशनेस प्रोवाइड करता है from the start. Base notes में आते आते lavender, rosemary, nutmeg and jasmine जैसे नोट्स देखने को मिलते हैं, जो कि थोड़ी सी फ्लोरल वाइब देंगे एंड थोड़ा सा एक अच्छा परफ्यूम देंगे तुम्हें। बेस नोट्स में यहाँ पर थोड़ा सा कमाल किया गया, क्योंकि यहाँ पर oak moss, musk, amber, cedar and vanilla के नोट्स देखने को मिलते हैं, जो कि सबसे एंड का नोट है एंड मेरे हिसाब से काफी अच्छा है। अगर तुम ट्रैवल बहुत ज्यादा करते हो और तुम्हें एक अच्छी ब्लू फ्रेग्रेंस चाहिए, ऑब्वियसली देखो ब्लू फ्रेग्रेंसेस ना बहुत ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग नहीं होती है। मुझे इसलिए पसंद है क्योंकि जब मैं नहा के आता हूँ ना, मुझे भाई वो फ्रेशनेस चाहिए होती है सबसे ज्यादा, इसलिए मेरे पास ब्लू फ्रेग्रेंसेज है। बट येस, अगर तुम्हें एकदम से फ्रेश फील करना है और ट्रैवल के लिए कुछ ऐसा प्लास्टिक की बॉटल चाहिए, this is the one for you. इस बार मैंने ट्राई किया UAE based brands तुम्हें ज्यादा दिखाऊं, क्योंकि ये वैल्यू फॉर मनी होते हैं एंड इनके कॉम्पिटिशन में मुझे बहुत कम ब्रांड्स है जो देखने को मिल रहे थे। And my next perfume is Velvet Oud from the house of Lattafa. Lattafa की जितनी पैकेजिंग आती है ना, मेरा फेंकने का उसको मन ही नहीं करता है। वन इन क्लास प्रेजेंटेशन है, प्रेजेंटेशन को तो फुल मार्क्स है मेरी तरफ से। वेलवेट की टच तुम्हें यहाँ प्रॉपर प्रोवाइड करी गई है एंड इसको खोलते ही तुम्हें अंदर देखने को मिलेगा ऐसे कोहिनूर के हीरे जैसी बॉटल, जो कि काफी ज्यादा हैवी है। This is the bottle that I am talking about, really looks royal. ऐसा लगता है तुमने कुछ हाथ में एक बढ़िया सी फ्रेग्रेंस पकड़ी हुई है एंड इसका ऊपर डायमंड शेप कैप काफी ज्यादा अमेजिंग लगता है भाई। छोटी सी बॉटल तुम कहीं भी कैरी कर सकते हो। लेदरी, एम्बरी, स्मोकी फ्रेग्रेंस है इसमें। अगर तुम लोग ऊद के बहुत बड़े फैन हो ना, तुम्हें भाई ऐसे मैस्कुलिन फ्रेग्रेंस चाहिए पूरे लॉन्ग लास्टिंग डे के लिए, तुम्हारे लिए ये वाली परफ्यूम काफी अच्छी होने वाली है। Although this is a little bit diluted जो मुझे लगा है, अगर तुम एक्चुअल ऊद को स्मेल करोगे ना तो उसकी एक ड्रॉप जो प्रॉपर होती है ना, वो भाई वैसे आती बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन वो एक ड्रॉप ऐसे कमरे को महका देगी फॉर डेज, तो तुम्हें उसके अलावा कोई जरूरत नहीं पड़ेगी। बट ऑब्वियसली थोड़ा सा डाइल्यूशन जरूरी होता है to make them cheaper and हमारे एक्सेस में आ जाए, इस वजह से ये थोड़ी सी चीप हो जाती है। और जैसे कि मैंने कहा वो दुबई वाला व्लॉग देखना मत भूलना, जैसे कि मैंने तुम्हें कहा कि क्लोन्स कहाँ से मिलते हैं अच्छे Perfumes के, वो तुम देख सकते हो वहां पे। नोट्स की मैं अगर बात करूं तो इसमें लेदर, ऊद, हल्के से सिट्रसेस, एम्बर, मस्क और सिनेमन जैसे एकदम से हल्की हल्की वाइब देखने को मिलती है। और ये उन लोगों के लिए जो कि प्रॉपर एक ऐसी फ्रेग्रेंस ढूंढ रहे हैं जो थोड़ी सी लेदरी, थोड़ी सी स्मोकी हो और उनके टेस्ट के अकॉर्डिंग काफी ज्यादा सूदिंग लगे। मेरे हिसाब से तो तुम भाई इस बॉटल के भी इतने पैसे दे सकते हो क्योंकि ये इतनी बढ़िया लगी है ना तुम्हारे ऐसे परफ्यूम कलेक्शन में, मजा आ जाएगा। अब आ जाते हैं एक और परफ्यूम की तरफ। तो भाई काफी मेरे भाई लोग कमेंट करते हैं कि हम स्पोर्ट्स खेलते हैं, फुटबॉल खेलते हैं, तो हमें थोड़ी सी एक्टिव लाइफस्टाइल वाली परफ्यूम चाहिए। मैंने तुम्हारे लिए ढूंढ के निकाली है एंड द फ्रेग्रेंस is Ajmal की बैस्टियन ऑनिक्स, जो कि इस तरीके की कुछ दिखती है। Let me just unbox this for you, मजा आ जाएंगे तुम्हें देख के। भाई इतनी सी बॉटल मेरे हाथ से देखो कितनी ज्यादा छोटी तुम्हें देखने को मिलने वाली है और ये काफी कॉम्पैक्ट साइज है, बेस्ट है फॉर ट्रैवल अगर तुम काफी ज्यादा ट्रैवल करते हो या फॉर दैट मैटर अगर तुम्हारी कोचिंग है क्रिकेट की या फिर फुटबॉल की, तुम इसको इजीली अपने डफल बैग्स में रख सकते हो। हाँ ग्लास की बॉटल है, थोड़ा सा ध्यान से रखना पड़ेगा, बट हाँ तुम्हारे पास बहुत सारी चीजें होंगी जिसके बीच में तुम इसको डाल कर सकते हो। वर्थ द मनी, मैं बताता हूँ क्यों। एक तो अगर इसकी पैकेजिंग के बारे में बात करूँ तो जो बॉर्डर्स है ना ब्लैक कलर की काफी ज्यादा प्रीमियम दिखते हैं एंड यहाँ पर जो ट्रांसपेरेंट ग्लास है ना वो भी काफी अच्छी क्वालिटी का यूज हुआ है, तो तुम्हें जब भी ये कम हो रही होगी पता लगता रहेगा। एंड ये मत समझना कि ये बहुत ज्यादा कम है, दिस इज 100 ml, दिखने में छोटी है, क्वांटिटी इसकी पूरी है। नोट्स की मैं इसमें बात करूं तो इसमें तुम्हें लेमन एंड रोजमेरी देखने को मिलता है जो कि एक सिट्रस ब्लास्ट करता है स्टार्टिंग में ही, तो तुम्हें अगर ऐसा पसीनों पसीन लग रहा होगा ना ये तुम्हें उसमें हेल्प करेगा। एंड वही मिड नोट्स की बात करें तो violet leaf, pine and cedar का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है जो काफी ज्यादा अमेजिंग लगने वाला है। एंड बेस में एम्बर, ओकमॉस एंड मस्क देखने को मिलेगा जो कि मेरे ख्याल से सिग्नेचर है जितनी भी UAE based फ्रेग्रेंस होती है। Ajmal is also UAE based, Lattafa, Armaf, ये सारे UAE based है। अगर बाई चांस तुम्हें कोई ऐसा ब्रांड पता है ना जो मैं बाई चांस मिस आउट कर रहा हूँ काफी अपनी पुरानी videos में भी, तो कमेंट करके मुझे जरूर बताना, मैं उसको भी एक्सप्लोर करना चाहूंगा जो कि UAE based हो पर्टिकुलरली। बाकी ओवरऑल अगर इंप्रेशन की बात करें, I am quite impressed with this छोटू सी bottle and I can recommend this 100%। अब आ जाता है सबसे बड़ा और सबसे good looking box out of the lot and I am talking about Lattafa का माहिर। ये वाली एक काफी फेमस फ्रेग्रेंस है। अगर तुम भाई किसी भी परफ्यूमिस्ट को जानते हो या फिर तुम्हारे आसपास कोई परफ्यूम शॉप है ना, उसको तुम इसका नाम लोगे तो उसको पक्का पता होगा अगर वो एक एंथुजियास्ट है तो। एंड ये मेरी विश लिस्ट पे बहुत टाइम से था, ऑल्दो मैंने इसको ब्लाइंड बाय किया है, मैंने कहीं से इसको पहले ट्राई नहीं किया था, बट लेना था तो लेना था। मैं बताता हूँ क्यों। सबसे पहले तो अगर बॉक्स की बात करूँ तो यहाँ पे इसे मैट फिनिश देखने को मिलती है, प्रॉपर यहाँ पर माहिर लिखा हुआ है। इसकी एक और बॉटल आती है माहिर की जो कि ब्लैक कलर की आती है, वो एक अलग एडिशन है, पर मैंने दूसरा मंगवाया। ये देखो भाई, तुम किसी को गिफ्ट भी करोगे वो कितना ज्यादा खुश होगा, ऐसे रिबन शिबन लगे हुए हैं इसमें प्रॉपर। इन रिबन को खोलते ही तुम्हें देखने को मिलती है अंदर एक ऐसी बॉटल जो मैंने किसी फ्रेग्रेंस में नहीं देखी है। And the bottle which I am going to show you is this one. यहाँ पर देखो भाई, ऊपर जैसे चेस का वो जो घोड़ा होता है ना, जिस तरीके से उसको चलाते हैं वैसा ये प्रॉपरली दिखता है। माहिर की ये जो बॉटल है ना, ये भी आपको 100 ml में देखने को मिलती है, लेकिन ये काफी ज्यादा भारी और एक गुड लुकिंग प्रीमियम बॉटल है। जैसे इसके घोड़े का सर तुमने खोला, ऊपर से तुमने इसको स्प्रे किया, एक powdery woody vanilla based fragrance आएगी एंड काफी ज्यादा रेयर होता है वुडी और वनीला को मिक्स करना, और मैंने काफी ऐसे कम फ्रेग्रेंसेस देखे जिनमें ऐसा वाला कॉम्बिनेशन होता है, क्योंकि कई लोगों को ऐसे हार्ड ऊद बेस्ड फ्रेग्रेंसेस नहीं पसंद आती, तो उनके लिए ये वाली फ्रेग्रेंसेस आती है जहाँ पे हल्का सा एक वनीला का ट्विस्ट दे दिया उन्होंने। बॉटल का design is obviously one in class, लेकिन अगर मैं इसके टॉप नोट्स की बात करूँ तो red berries, peach and बर्गामोट जैसे फ्रेग्रेंसेस देखने को मिलने वाली है। मिड नोट्स में jasmine, peony and red lily का एक प्रोमिनेंट फ्रेग्रेंस है। साथ ही साथ में बेस नोट में एक अलग ही चमत्कार हुआ है क्योंकि यहाँ पर sandalwood, vanilla flower and musk देखने को मिलता है, जो कि बेस ना आपका बिल्कुल स्ट्रॉन्ग रखेगा जब ये फ्रेग्रेंस बिल्कुल खत्म हो चुकी होगी। तो मेरे हिसाब से ये one of the best fragrances है अगर तुम्हें एक ऐसी वाइब चाहिए जो कि मिक्स जो यंग एंड ओल्ड की, क्योंकि काफी लोग थोड़ा सा ऐसे मेच्योर फ्रेग्रेंसेस नहीं कैरी करना चाहते हैं, तो तुम्हें एक बीच की फ्रेग्रेंस चाहिए ना, एक youthful still manly, so this is the one for you. और भाई बॉटल भी कितनी अच्छी लगेगी ना ऐसे पड़े हुए सिर्फ। अगली फ्रेग्रेंस आती है अगेन एक छोटा पैकेट बट बड़ा धमाका, अजमल की तरफ से यर्न। और ये वाला इनका आई थिंक काफी नया और एक बजट फ्रेग्रेंस है। वाओ, क्या मस्त बॉटल की पैकेजिंग है। मतलब तुम्हें ये काफी ज्यादा कॉमन लग रही होगी, मैं भी इसको काफी ज्यादा बार देख चुका हूँ। जैसे ये उस तरह का एक वो आता है ना ब्लू कलर का परफ्यूम, उसका नाम भूल गया मैं, थोड़ा सा वैसा लग रहा है। लेकिन हाँ, अजमल के भी ना काफी ऐसे फ्रेग्रेंसेस भी चार पांच हजार के भी आते हैं। अरमाफ का चार सौ पांच सौ वाला भी दिखाया। तो अजमल ने सोचा कि हम क्यों ना निकाले, तो उन्होंने एक ऐसा परफ्यूम बनाया जो कि काफी ज्यादा मास अपीलिंग एंड एक्सेसिबल ज्यादा हो लोगों को। This is a small but powerful fragrance. एक सी ब्रीजी वाइब अगर तुम्हें चाहिए, जैसे कि मैंने बियर्डो सुनामी अपने पास में करा था ना रिव्यू, तो उस तरीके का कूल एंड काम टाइप का एक फ्रेग्रेंस है। And this is EDP which is absolutely amazing, क्योंकि सबसे ज्यादा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ फ्रेग्रेंस इसके अंदर डली होगी। टॉप नोट्स की इसकी बात करूं तो bergamot, metallic, cold marine and aromatic fragrances देखने को मिलने वाली है। वहीं मिड में वुड एंड एम्बर की फ्रेग्रेंस है। एक ग्रेट एक्वाटिक फ्रेग्रेंस है। अगर तुम्हारा बियर्डो सुनामी का बजट बन रहा है और मन कर रहा है उसको लेने का, तो तुम इसको भी ट्राई कर सकते हो एंड देख सकते हो। This is also I think hundred M L. Yes, this is also hundred M L. छोटी है देखने में बॉटल्स, बट यार प्रॉपरली उनको डिजाइन करके इंजीनियर कर रखा है। Obviously this will help you out a lot. एक और brand from the house of Sterling Perfumes जो कि काफी सारे Perfumes बनाता है, and this is from the house of Armaf. इस परफ्यूम का नाम है क्लब डर्बी हाउस एंड इसकी एक बार पैकेजिंग देखो, ऊपर ऐसे वेलवेटी फिनिश देखने को मिलती है जैसे तुम्हें मैंने अभी ऊद वाले में दिखाई थी। पैकेजिंग में तो भाई ये पूरे नंबर ले जाते हैं जितने भी UAE के ब्रांड्स हैं। डर्बी क्लब हाउस परफ्यूम थोड़े से ऐसे जो पोलो वगैरह खेलते हैं या फिर हॉर्स राइडिंग करते हैं उनके लिए स्पेशली बनाया गया था परफ्यूम। तो ये इस तरीके का कुछ दिखता है। काफी छोटी बॉटल है, अगेन 100 ml तुम्हें देखने को मिलेगा एंड ये है EDT। सो ऑब्वियसली थोड़ा सा लॉन्ग लास्टिंग कम होगी क्योंकि इतने बजट में काफी ज्यादा ऑप्शंस नहीं होते भाई बहुत महंगी फ्रेग्रेंस यूज करने के लिए, तो इन्होंने ये वाला किया है। काफी एक लैवेंडर वुडी वनीला फ्रेग्रेंस देखने को मिलने वाली है। अगर उससे पहले मैं बॉटल की बात करूं तो एक क्राउन बेस्ड डिजाइन है जहां पर ऊपर ऐसे गोला सा देखने को मिलता है एंड साथ ही साथ यहाँ पर भी वेलवेट का यूज किया गया है। थोड़ी सी ऐसी परफ्यूम जो कि काफी ज्यादा लोग यूज कर सकते हैं एंड मैस अपीलिंग हो, वैसा इसको बनाया गया है क्योंकि इसके टॉप नोट्स में लैवेंडर और बर्गामोट देखने को मिलता है। मिड नोट इसका थोड़ा सा स्पाइसी है, ब्लैक वुड का यूज करा गया है एंड सिडार एंड पचौली का अच्छा एक ब्लेंड तुम्हें देखने को मिलता है। एंड लास्टली अगर बेस नोट्स की बात करें तो वनीला, टोंका बीन एंड एम्बर का एक अच्छा पंच यहाँ पर तुम्हें फील होगा जब ये फ्रेग्रेंस धीरे धीरे फेड अवे होना स्टार्ट हो जाएगी। एंड इसके ऊपर लिखा है कि this is made in France, तो ये चीज थोड़ा ध्यान से सुन लेना क्योंकि this brand is from UAE. वाह भाई, कहां कहां तुम्हारे हाथ फैले हुए यार, वाह। लास्टली आ जाता है seven perfume from the house of Lattafa. Again this is Najdia and ये सबसे पुराना फ्रेग्रेंस है जितनी मैंने तुम्हें दिखाई है उनमें से। एंड इस बॉक्स के अंदर ना तुम्हें दो चीजें देखने को मिलती है। तो सबसे पहले जो चीज मिल रही है वो तुम्हें दिखा देता हूँ। This is a pure oudi deodorant spray जो कि इस तरीके की कुछ दिखती है। अगर मैं इसके स्मेल की बात करूं, oh my god, this is properly स्ट्रॉन्ग ऊद जो मुझे इतना ज्यादा पसंद नहीं आता। एंड ऑब्वियसली लताफा ने प्रमोशनल ऑफर में इसे लॉन्च किया होगा जो कि अभी नाजिया के साथ मिल रही है, तो तुम शायद ट्राई कर सकते हो, क्या पता तुम्हें अच्छी लग जाए। But this is a deo not a perfume. Let's come to the main deo and this is the bottle that I am talking about. Najdia कुछ इस तरीके से सिंपलिस्टिक पैकेजिंग में तो आता है, लेकिन ये ना एक यूनिसेक्स फ्रेग्रेंस है। लताफा भाई काफी एक पुराना प्लेयर है इन द मार्केट एंड एक सिट्रसी वार्म स्पाइसी फ्रेग्रेंस तुम्हें देखने को मिलने वाली है। ऊपर की बात करो तो यहाँ पर तुम्हें लताफा का साइन मिलता है एंड बॉटल का जो कैप है वो भी काफी लेदरी बेस्ड है। नीचे आते आते एक ऐसा फूल का पत्ता तुम्हें देखने को मिलता है। टॉप नोट्स में इसमें एप्पल, लेमन और सिनेमन का यूज किया है, बर्गामोट और लेमन ग्रास के साथ, जो इसको काफी ज्यादा एक फ्रेश फ्रेग्रेंस बनाती है। तो तुम्हारे घर में अगर कोई ऐसे फीमेल पार्टनर या फिर कोई भी है ना, वो भी इसको आराम से यूज कर सकती है। मिड नोट इसके थोड़े से वाटरी लैवेंडरिश है एंड कार्डमम रोजमेरी जैसे फ्रेग्रेंस इसमें तुम्हें देखने को मिलने वाली है। वहीं बेस की अगर बात करें तो UAE फ्रेग्रेंसेस भाई जिसलिए फेमस होती है वो इसमें ऑब्वियसली डला हुआ है, which is musk, amber and sandalwood with cedar and tobacco, जो इसको लास्टली एक मैनली फील तो देगा ही देगा तुम लोगों को। So overall a great perfume, a great buy. Again 100 ml की मिलती है आई थिंक। ये भी बॉटल तुम्हें थोड़ी सी ऐसी पतली टाइप की देखने को लग सकती है, बट यार this is also quite nice, कुछ बुरा नहीं है। फ्रेग्रेंस इज टॉप नॉच। तो ये थी आज की वीडियो। अगर तुम लोगों को पसंद आई और Perfumes इनमें से खरीदना चाहते हो, सबके लिंक्स मैं डिस्क्रिप्शन में दे चुका हूँ। So do check them out and subscribe to the channel, क्योंकि बहुत ज्यादा मेहनत लगती है भाई इनको ढूंढने में। अगर तुम्हें वीडियो पसंद आई हो जस्ट कमेंट, थोड़ी सी हमें मोटिवेशन मिलती है, थोड़ा सा अच्छा लगता है अपने को कि हम मेहनत कर रहे हैं in the right direction. And you can also follow me on my Instagram to gain some fashion and grooming inspiration. तुम लोगों से मिलूंगा मैं नेक्स्ट वीडियो में। So till the next time, stay sexy, stay stylish. See you guys in the next one. Bye bye.